नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे और स्वस्थ होंगे। मैं आपका अपना दोस्त भूपेंद्र सिंह स्वागत करता हूँ एक और नए खूबसूरत से ब्लॉग में पहाड़ों से। तो आज का ब्लॉग करीब अभी साढ़े नौ बजे का समय हो रहा है। सुबह सुबह उठ के जो भी अपना रूटीन होता है डेली का, जैसे मार्केट जाना, दूध पहुंचाना, वो सब कार्य कंप्लीट कर लिए हैं। तो अभी नाश्ता वास्ता करके सब फ्री हो चुका हूँ। तो ब्लॉग शुरू करते हैं, दिन शुरू करते हैं। घर ही पे हूँ और देखते हैं दिन भर क्या क्या हो सकता है। आजकल बहुत काम धंधे हो रहे हैं घर पे। तो फ़िलहाल मैं आपको नज़ारे दिखाता हूँ जो आज व्यू बना हुआ है, जैसा मौसम बना हुआ है। तो एक बार नज़ारे देख लीजिए और ब्लॉग की शुरुआत ही करते हैं। एंड ये नज़ारे आ रहे हैं मेरे घर से आज सुबह सुबह।
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
तो दोस्तों अभी आ चुका हूँ अपने खेतों पे, और खेतों पे तो बहुत काम धंधे हो रहे हैं आजकल। फ़िलहाल मेरे पीछे यहाँ पे है मिर्ची वगैरह, जो उस दिन हमने लगाई थी मिर्ची, पानी वानी दे रहा था मैं, तो काफ़ी बड़ी हो गई है। गुड़ाई एक बार उसकी करनी ज़रूरी है क्योंकि गुड़ाई मांग रही है मिर्ची, तो मिर्ची की गुड़ाई वगैरह करते हैं। ये देखिए बैगन और मिर्ची यहाँ पे लगा रखी है, तो काफ़ी बड़ी हो गई है। तो एक बार ये गुड़ाई मांग रही है तो इसकी गुड़ाई कर लेते हैं। और मिर्ची लगने भी लगी है देखिए।
Standing right there. But if I lay down and I play
और फ्रेंड नीचे इस वाले खेत में बीन्स लगा रखी हैं, बीन्स भी काफ़ी बड़ी हो गई हैं और फिर इसकी इनकी भी गुड़ाई करी जाएगी। ये देखिए,
dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
तो मैं तो लगता हूँ अपने काम में गुड़ाई वगैरह कर लेते हैं। और ये चीज़ हमारे पहाड़ों में खेती बाड़ी होती ही है, और पहाड़ों में जिस तरीके से ये काम होते हैं तो ये इससे सिर्फ यही पता चलता है कि, कि किस तरीके से हम लोग अपना जीवन यापन करते हैं, पहाड़ों में कैसे हम लोगों के कामकाज होते हैं। शहरों की लाइफ से बहुत अलग लाइफ होती है। यहाँ पर बहुत कम खर्चे, सीमित खर्चों में लोग अपना जीवन यापन करते हैं। लोग बहुत यहाँ पर खेती बाड़ी करते हैं और अपने खाने के लिए फल सब्जियाँ खुद उगाते हैं और नेचुरल एकदम ऑर्गेनिक उत्पादन पहाड़ों पे किया जाता है। तो मैं भी अपना ये काम करता हूँ और उसके बाद देखते हैं और आगे को क्या काम हो सकते हैं। तो फ़िलहाल सीन अभी ऐसा है दोस्तों, लगभग आधा खेत मिर्ची का गुड़ाई मैंने कर लिया है। थोड़ा सा रेस्ट कर रहा हूँ, पसीना वसीना भी खूब आ रहा है क्योंकि मेहनत लगती है पहाड़ों में काम धाम करने में। ये देखिए, ये एरिया पूरा मैंने गुड़ाई कर दिया है। अब उधर का एरिया रहा है जिसको मैं गुड़ाई करूँगा, जिससे कि मिर्ची के पौधे और जैसे बैगन के पौधे हैं ये और बढ़िया सच रहेंगे और इन पे बढ़िया मिर्ची और बैगन लगेगा। तो यही सब मेहनत होती है हम लोगों की, असली किसानों की मेहनत यही होती है पहाड़ों पे। उनको किसी से कुछ मतलब नहीं, दुनिया से कुछ मतलब नहीं, बस अपने खेतों से प्यार होता है, अपने खेतों पे मन लगा के काम करते हैं। और मैं भी एक किसान फैमिली से ही हूँ, किसान का ही बेटा हूँ, इसलिए जब भी समय मिलता है कुछ ना कुछ घर के काम मैं कर लेता हूँ। तो मिर्ची तो बाद में गुड़ाई करता हूँ, पहले मैं एक राउंड नीचे खेतों पे जाता हूँ। मम्मी ने घास बना रखी है तो घास ले आता हूँ घर पे, फिर जो मिर्ची का हमारा काम बच गया है इसको पूरा करूँगा।
Silhouettes of You are like a taunt.
ये वाला सीज़न दोस्तों हमारा मेन होता है, क्योंकि ये बरसात के सीज़न में बहुत से काम होते हैं पहाड़ों पे। और मेरे पीछे देखिए धीरे धीरे आड़ू भी तैयार हो रहा है। अब आप सोचेंगे ये आड़ू आजकल तो, लेकिन ये बरसातों का आड़ू है। इसको पहाड़ी में बोला जाता है आषाढ़ी आड़ू, यानी आषाढ़ का महीना है ये वाला। लोकल लैंग्वेज में तो आषाढ़ी आड़ू बोलते हैं, वैसे आड़ू आड़ू ही होता है। ये ये आड़ू देख रहे हैं, ये वाला भी काफ़ी बड़ा होता है इसका साइज़, और खाने में भी काफ़ी टेस्टी होता है।
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with
और नाशपाती भी देखिए बस रेडी है। कल मैं इनके लिए पेटियां तो ला ही गया हूँ, अब जिस दिन भी नंबर लगता है नाशपाती का तो नाशपाती तोड़ी जाएगी। तो मैं भी जा रहा हूँ नीचे अपने खेतों की तरफ को। ऐसे स्टेप होते हैं, ऐसे रास्ते होते हैं, हम लोगों को बढ़िया आदत रहती है इनमें चलने की। तो चलता हूँ, घास वास ले आता हूँ। और जहाँ तक मौसम की बात करूँ, व्यू की बात करूँ, देखिए मस्त आसमान में क्लाउड आए हुए हैं, धूप का नामो निशान नहीं है, लेकिन बढ़िया नज़ारे, शांत माहौल, ठंडा माहौल और काम करने के लिए काफ़ी बढ़िया हो रहा है।
me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
तो फाइनली दोस्तों पूरी मिर्ची की खेत की मैंने गुड़ाई कर दी है। अब देखिए
You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been
काफ़ी खूबसूरत लग रहा है अब खेत, और मिर्ची भी काफ़ी खूबसूरत लग रही है। गुड़ाई करने से ये हो गया कि बारिशें हो रही हैं तो थोड़ा और जल्दी इसको ग्रोथ मिलेगी और बढ़िया इस पर मिर्ची लगेगी। तो ये काम तो हुआ कंप्लीट। अब चलता हूँ घर की तरफ को। साढ़े बारह बजे का समय हो रहा है अभी, तो खाना वाना देखते हैं, खाना वाना बना रहे होंगे घर में, तो खाना वाना खाते हैं, उसके बाद थोड़ी देर आराम, फिर देखता हूँ दिन में और कुछ काम हो सकता है घर का। बाकी आपको हमारा ये कार्य कैसा लगा, किसानी कैसी लगी, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और वीडियो पसंद आ रही है तो सपोर्ट ज़रूर करिएगा। पहली बार चैनल में विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो दोस्तों अभी समय हो रहा है शाम के चार बजे, मैं भी अभी उठ रहा हूँ, खाना वाना खा के सो गया था, एक बढ़िया सी नींद आ गई, उसके बाद उठ गया हूँ। तो मौसम देखिए, दिन में हल्की सी बारिश हुई है और अभी भी मौसम मस्त बना हुआ है। लगता है मौसम को देख के ये नहीं कह सकते आ, मौसम ठीक ही रहेगा या मौसम ख़राब हो जाएगा, पल भर में बारिश भी आ सकती है और मौसम ऐसा ही रह सकता है। ये देखिए फ्रेंड, हल्की हल्की बारिश हुई।
gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls.
दोस्तों एक गुड न्यूज़ और आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। यूट्यूब पे एक फीचर होता है सुपर करके, तो वो फीचर मेरे को मिल चुका है। अब जब भी आप वीडियो देखेंगे तो वीडियो के नीचे जहाँ पे लाइक, कमेंट, शेयर ये ऑप्शन आता है, वहाँ पर आपको thanks करके एक बटन और मिलेगा। ये फीचर ये है दोस्तों, जैसे मैं वीडियो बनाता हूँ, बहुत से लोगों को वीडियो पसंद आती हैं और नॉर्मली लोग या आप वीडियो पर कमेंट करते हो, वीडियो को लाइक लाइक करते हो। तो एक चीज़ और आप कर सकते हैं, जैसे वीडियो आप लोगों को पसंद आती है, अच्छी लगती है, कुछ आपकी हेल्प होती है ये, तो आप जो thanks button है उसके ज़रिए हमारी भी कुछ मदद कर सकते हैं, सुपर थैंक्स हमें दे सकते हैं। अगर ये फीचर आप लोगों को पसंद आता है तो आप ज़रूर यूज़ करिए, मेरे चैनल पे भी ये अवेलेबल हो गया है। इससे ये फ़ायदा है हम क्रिएटर को, जिस व्यक्ति को वीडियो पसंद आती है वो सुपर थैंक्स का इस्तेमाल करके हमें कुछ पे कर सकता है, जैसे चालीस रुपये से हज़ार रुपये तक। अगर आप लोगों को भी ये पसंद आता है, आप भी इस गरीब की मदद कर सकते हैं थोड़ी सी। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आती है तो कुछ अपनी तरफ से थैंक्स आप कह सकते हैं। अगर आप लोगों को ये अच्छा लगता है तो आप भी ज़रूर ट्राई करिए और आप भी हमारी मदद कर सकते हैं अगर आपको वीडियोस पसंद आती हैं तो। तो कैसा लगा ये सब कमेंट में ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स शाम का समय ही है, मैं आ रहा हूँ कसैली मार्केट से। कसैली मार्केट की तरफ गया था कुछ सामान वामान लेने के लिए, तो सनसेट भी हो चुका है। और आज मौसम दिन में जो मैं बता रहा था कि थोड़ी बहुत बारिश हुई, मैं आपको मौसम दिखा रहा था कैसा हो रहा था, उसके बाद काफ़ी अच्छा माहौल बन गया है, काफ़ी अच्छा मौसम बन रहा है। एक बार नज़ारे देख लीजिए आप लोग। तो फ्रेंड ये हैं शाम के नज़ारे पहाड़ों से, खास करके मेरे गांव से।
Full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead,
तो फ्रेंड कैसा माहौल लगा, कैसा व्यू लगा शाम के समय में पहाड़ों से? तो मैं भी पहुंचता हूँ घर पे। आजकल ये है ना कि थकान वकान बहुत लग जाती है क्योंकि काम धाम बहुत होता है आजकल पहाड़ों पे, तो बॉडी थोड़ा थक जाती है। तो घर पे चलते हैं, थोड़ा रिलैक्स करते हैं और वीडियो एडिटिंग पे लगते हैं। बाकी शाम के नज़ारे तो मस्त आ ही रहे हैं, उम्मीद है ज़रूर आप लोग को पसंद आए होंगे।
तो दोस्तों पहाड़ों पे एक और खूबसूरत शाम होने जा रही है। अभी हल्की हल्की शाम हुई है, पूरी तरह से अंधेरा नहीं हुआ है, आसमान आपको दिखाई दे रहा होगा। लेकिन आज का जो व्यू आ रहा है काफ़ी अल्टीमेट व्यू आ रहा है। देखिए शाम के समय में दूर दूर तक जगमग करते पहाड़, खूबसूरत लाइटिंग नज़र आ रही है पहाड़ों पे। तो फ्रेंड ये था हमारा दिन भर का ब्लॉग, आप लोगों को कैसा लगा कमेंट में बताइएगा। तो मिलेंगे आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, ख्याल रखिएगा।
maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Standing.